basicshikshanavachar चैनल में आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज मैं आपके लिए एक खेल लेकर आई हूँ जो आप कक्षा शिक्षण में मौखिक खेल गतिविधि के अंतर्गत बच्चों को करा सकते हैं। और यह खेल मैंने शादी के पुराने कार्ड का प्रयोग करके बनाया है। इसको बनाना भी बहुत आसान है। पहले हम समझ लेते हैं कि हमें बच्चों को यह खेल खिलाना कैसे है, उसके बाद मैं इसको बनाना भी आपको बताऊंगी। ये देखिए, ये मैंने इसमें चार बॉक्स बनाए हैं, वन टू थ्री फोर, और इनमें कुछ ज़िलों के नाम लिख दिए हैं। प्रत्येक बॉक्स में कुछ ज़िलों के नाम लिखे गए हैं और एक मैंने यह बनाया है। अब हम देखते हैं कि इसको खेलना कैसे है, हम बच्चों को कैसे इस खेल को खिलाएंगे। हम बच्चे से कहेंगे कि आप इन चारों बॉक्स में से किसी एक ज़िले का नाम सोच लीजिए। मान लीजिए बच्चे ने सोचा है रामपुर। बच्चे ने रामपुर सोचा है तो वह हमें नहीं बताएगा, वह उसको अपने मन में रखेगा और हम बच्चे से पूछेंगे कि जिस ज़िले का नाम आपने सोचा है क्या वह इस कॉलम में है? बच्चा बोलेगा हाँ है, इसमें नहीं, इसमें है, इसमें है। अब हम उसको बताएंगे कि आपने रामपुर सोचा है। इसी प्रकार हम एक और देखते हैं। मान लीजिए बच्चे ने सोचा है शामली। हम बच्चे से पूछेंगे जिस ज़िले का नाम आपने सोचा है क्या वह इस बॉक्स में है? बच्चा बोलेगा हाँ, इसमें नहीं, इसमें हाँ, इसमें नहीं। तो हम बच्चे को बताएंगे कि आपने शामली सोचा था। तो है ना, ये एक बहुत ही जादुई खेल। बच्चे इस खेल को बहुत ही इंजॉय करेंगे। इसमें आप यहाँ पर ज़िलों के स्थान पर और कोई प्रकरण भी ले सकते हैं, पशु पक्षियों के नाम, फलों के, सब्जियों के नाम, रंगों के नाम, हिंदी में, इंग्लिश में या sanskrit में। इस प्रकार हम इस खेल को बहुत तरह से बना सकते हैं। और इसको देखिए कैसे बनाया गया है। इसमें हमने जैसे अभी हमने देखा कि यहाँ है प्रयागराज, और प्रयागराज इसमें नहीं है, इसमें है। तो प्रयागराज बॉक्स एक और बॉक्स फोर में है, तो हमने एक और फोर दोनों को ऐड करके फाइव में प्रयागराज लिख दिया है।
इसी प्रकार जैसे हमने आगरा देखना है, आगरा बॉक्स एक में है, तीन में नहीं है, दो में भी नहीं है और चार में भी नहीं है, तो इसका मतलब आगरा बॉक्स नंबर वन, इसका उत्तर है आगरा। इसी प्रकार अगर हम बरेली देखें, बरेली बॉक्स एक में है, दो में भी है, तीन में भी है और चार में भी है, तो हम इन चारों को ऐड कर देंगे और इसका उत्तर हो जाएगा हमारा बरेली। इस प्रकार से यह हमारा खेल तैयार हो जाता है। ये देखिए, यहाँ पर हमने इनको इस तरह से लिखा है, ये कट किए हैं, इस तरह से हमने ये खेल बनाया है। इसको बनाना बहुत ही आसान है। आप इसको तरह-तरह के टॉपिक लेकर, अलग-अलग टॉपिक लेकर बना सकते हैं। तो चलिए हो जाइए शुरू। आप भी ये खेल बनाने के लिए धन्यवाद।